संबल के चल बौता ना बिखर लिख पिछले पश्टाविया दा ना तू एमें जिकर लिख सश्रीकाल तुसी देख रहे हो प्रोग्राम साही ते संग ते मैं राज बिंदर कोर और जड़ियां कवता दियां लाइना में तो डेनाल शेयर किती हैं इननु लिखन वाले जड़े रचिता ने जड़े इनन दे राइटर ने साथ डेनाल स्टूडियो विछ मजूद ने उनना दना है जी अमरित पाल सिंग पन्नू उनना दी एज काफी शोटी है ये पर उनना जड़ियां उपलब्दियां काफी वड़ियां ने इननी चोटी एज वे चुनना ने काफी सारा साहित लिखिया गीत लिखे कविता लिखी और बहुत सारे लेख भी लिख चुके है ज्यादा टाइम तो अन्नु इंतजार नहीं करूंदे ता मलोने साड़े आज दे पनुनाल और सब पहला सर में तो स्वागत कर दियां स्टूडियो वे चौनते और जिस तरह के सर तुसी कविता लिखते हूं गीत लिखते हूं काफी सर इड़िया है तुसी लेख भी लिखिया सब पहला तुसी की लिखना शुरू किता असल दे विच जदो सी शोटे यही तरह म अदुना कर दी अच्छ लिखना कर स कचला वरी सक्राइब कर सक्काथ के मैं अच्छ एक अजग़र ऑंप मैं कंतीम kन इस इस दी शकायत उना ने मेरे पेरेंट्स नो किती के तो अड़ा बच्छा मतलब इदन दे लिखदा साधेली लिखके उनने गीत बनाया तहां चलो माता पीता खोश भी हो एस चीज उपर ते इस तरह कर दें कर दें बाद विच मैं नौमी क्लास देविच जनता मौडरन सीनियर इस कंडी स्कूल मेटे चौंक उते श्कूलिंग मेरी तो ज़द उत्थ गया ता उत्थे अधा महाल कोज इमेंदा सी तो मेरे दोस्त अंग्रेश संग जी उननने काफी नाटक बहुत वदिया बहुत वदिया लेख लेख देंशन उननने नाड़ बैठं उठं करके उनननन दोस्ती करके मेरा भी रुजान बन गया कि मैं थोड़ा कोशिश करना लगा लिखन दी फिर साथ एक टीचर संग सरदार गुरपडी संग जी उनननने सानु दसना शुरू कहता है कि जड़ी भी कोई चीज तुसे हैं कोई भी तानु खुशी दिन दिया चीज इसनो थोड़ करया करो रुजाना डेली बैसिज दे उपर सो कर दें कर दें इस अफरम बाद वेच हॉली हॉली के में वार्त क्रूप बंदा गया बाद विच कवेतां अपजदियां गया सो इससे तरह मतलब शुरूआत जय में हर एक इंसान दी शोटी मर्द वेची उन्दियस तरह हुई जरूर दसना चामागा मेरे पिता सरदार अरपा जन सिंग जी उन्हादी वी एक किताब भी होई सी शिखी दा बूटा जो नहांने वी 16-17 साल दी उमर्दे वेच लिखी होई सी ता हो हमेशा ही मिनू एस चीज बड़े बड़ा इंकर्ज मोटिवेट कर दी थी के एक शोटी पर दी लुट्यक कई शोटी सी शान जे जान तो पहला मैंने किताब सी दी काच चाल किया हुए को बड़े के उन्हां रोज चान पढड़े देखिए एकसम थसके से रहे दोटाब किताब और होगों साठी न्हां पढ़ेंकरया से बड़िए हूं होघ दोगा पढ़ें कोई इसनों पढ़ दाए, सो हरे एक इंसानों जमें किताब प्रभावित कर दियाने, सो इससे तरह मिनुमी हो किताब जड़ी जड़ी मेरे फादर साफ दी, सरदार अरपायन सिंगोना दी, उनना दी किताब मौटिवेट कर दी, कर्जगार्दी जड़ी में पढ़ाया कर बाद विच नाटक क्योंकि मैं अधस्या जिस तरह असरदार अंग्रेश सिंग जी मेरे मित्र ने ते ओवी नाटक दे विच कहानियां दे विच बहुत माहर लेखक ने, सो लिखया कर दे सानों उनना तो सोना दी, रंगदा भी एक असर हो या मैं कह सक्दाँ कि जड़ा मैं मैं इस लाइन दे विच लिखना शुरू कर देता है जी और अपा गाल करिये तो अडी प्रेर ना दी प्रेर ना सी ओ सिगे तो अडी फादर साब और तुसी ना एक अपा जिस तरह के पहले डिसकुशन कर रहे सी तुसी एक काविता भी माहते लिखी हुया और मैं चौनिया कि तुसी एक काविता साथे दर्श का दे जरूर रूब रूब कर रहे हुआ जी ओ असल दे विचे कविता सुल्क दे लफाज कताब दे विच भी मेरी दर्श है क्योंकि हर एक इंसान दे बहुत नेड़ेदा कराबदा दुजा रूपी माहत दी है बिल्कुल जो शब्द मेरी जुबाने उचारया सी हरे केसन जाने मा मा पुकारया सी अज पाह मेरे शब्ड कोश वेच शब्द बढ़े जह किन्ने वि vivshshen किरयामा थे नाम परे थे वार वार वी एही कहके मूह नहीं राज़दा मा शब्द तों होर शब्द कोई मिठा नहीं लगदा रो रो के पैदा होएनू इको ही जरूरत सी पहली वार चेरा जद खिड़िया तक की तेरी सूर्ट सी हाई मैं मरजा आख के सीने लाग कुटे आता है नंगे पैरी जा जा चड़ाया जो मेरे लई सुखे आता है सच मुच पैरांच जन्नत तु मैं रूप राबदा मां शब्द तू होर शब्द कोई मिठा नहीं लगदा माँ शब्द तो होर शब्द कोई मिठा नहीं लगदा। शब्द कोई मिठा नहीं लगदा नहीं लगदा नहीं लगदा। तो ही मीठर नहीं लगदाएं लगदाएं करा नहीं करता मिनुली लगदा नहीं लगदा होता। केसगर साभी दरबार जे विए कावता बोली था इक अकाल तकत महान, संगत जी अकाल तकत महान, पूरी अकाल तकत साइब धी फांडेशन तो लेके ओधा सिख्पंथ देविच की जोगदान है सारी उसे नुदर संदी सी, इस तो खोशो के मेरी विए उना ने सेलेक्शन की ती डाक्टर हाई सिंग जाचिकते सो जज्जांदा पैनल सी, उस तो बाद शे जाने देविच मेरी विए सेलेक्शन होई, लुदे आने देविच उना बहुत अवधा सनुमान कीता, इस चीज न अवधिया रहा तोनों इनना ज्यादा मान सनमान मिले तुसी इनने जाने आचो जड़े इनने जड़े नामी सारे उत्थे सीगे लोग हाना, उनना चो तो डिसलेक्शन होई, आप पां जड़ी हागे ओक अवता दियां चांदला इना भी जरूर सुनना चाहाँ जी, उसल च अथनी करनी दे जरनैल संग जी, पूरे पिंड्रावाड़यां, नाड साथियां, वारी एस्तों जान, अकाल तक्त महान संगत जी, अकाल तक्त महान सो इस दे काफी बंद सन, इनने वेचाए मैं दो इस सिरफ अनु आप जी ने नजर कीते हैं, जी शेसत बंद सन इस दे जो पूरे कविता दे विच सन. वाधेय माराय। वाधेय माराय। वह दास देएंदिया। पर असल मैं समझ दा कि नौजवान जड़े ने अपने लिट्रेचर नालों आपने साहित नालों में टोट रहें। क्योंकि एक साहित जड़ा है वो एक इनसान जिंदगी बहुत अवर्ड़ा परभाप पहुंदा है मैं आपजी नजर करें कि मेरते जेकर किसी चीज दासर है तो सबतों वर्ड़ा पंजाबी लिट्रेचर साहित दाया जो जड़ी सोच निसान बदल आ जेकर जड़ा इसा इक साहितला को जड़ा प्रोंगिन था ना जड़िकली बतल जेकर जड़ा बहुतिर कॉठाह झाञा के करता कि दुशे में एक साहितलाकों अच्छा युए कर फाल जाग विश्वार्टे कर देदें किसे भी देश देविश देख देया, आपजी जरूर देखोगे को ज़िए कोई मान जा रही है, जा करोधा बच्यावी नाड़ ताँ में एक कताब पढ़ रही Еगी तो बच्यावी देख़ा है, QUE मेरी मान कताब पढ़ रही है, वाइस भॉंदेण संसकार बढ वादेन conduc Congressman कर देयां कर देयां उस दे दिन एक आप जी देखोगे कि कुछ समय बाद होदे उस बच्चे दियात विच भी कताब होएगी चलो एक चंगी प्रविर्ती है कताबां पढ़नियां सो मैं समय दा के नौजवान अनुई अगर वातों वात साहित कताबां पढ़नता एक बहुत वदी असर होएगा और सेर ने रहे का बहुत घूपसूर्ट सनिहां दिता है कि जटे सड्य नौजवान सिखी तो दूर जारह जा रहे हैं नश्यां दी दल दलवाल वदे जा रहे है ता साहित पड़ा नाल जड़ियां है गयां और काफी आप देप वेचे जड़ा है कि सुधार कर सकते हैं जड़ा है कि'll Maaj inconsist इस सोझ है कि अपनी जीवन देवी PPE रएवद देचे मेल कमें जीवन ओना जैची अजोचिभी का छेशिया है और अपा दास्ते ये दर्शकानू के डेडे अमरीत पाल सिंग पन्नू साडेनल जुड़े ने गीतकार भी ने कविता भी लेख देने ते काफी सारे लेख भी लिख चुकिया इनने एक गीत लिखया काफी स्यादा डेडा हैगा फेमस भी होया ओदे बारे भी अपा गल पर मिल दे एक छोटी थी प्रेक तो बाद फिर्टो स्वागता है प्रोग्राम चालर रहाए साहिते संग और आज साडेनल जुड़े ने अमरेद पाल सिंग पन्नू और प्रेक तो पहला जेसे तरह आपा गल किती सी के सरने एक गीत भी लिखे आपा ओदे बारे जानांगे तसर तुसी जेस तरह के कविता लिखे लिखे हो ना तुसी काफी सारे रेड़े विश्यानु शोय आपनी कविता चा ते तोड़ा अचानक जिमें गीत वाल चुका किमें होया ने असल देवेच हो जी मैं 2015 देवेच दुबाई गया जी कामदे सिलसले देवेच उथे मेरे दोसान जमेतान मंदस्या को कोइंसिडेंसी एक के अंग्रेज सिंगुना ना राबता है दुबाई देवेच जो थे एक गीत में स्टैंग सी मतलब खोदी क्रियेट करके सारा वदा म्यूजिक वगरा करके बनाया सी हांजी वह बहुत वदी रस्पांस रिया को जेड़े करता सी के बनियें पशान साधी पागतों कुंडी मोशा सी शाओं कनाल राख दे इस तरह गीता वाल भी सी क्योंके जो एक कवता लिख सकता जान मतलों कोई भी इंसवाना है तो गीत भी में काफी हैंजी इस तरह कर देंगा दन लिखे हो एने और होन भी तुसी डेड़े ग आट लिखनी जारी है अपनी हाली क्योंके ए जड़ा तो आड देणाल कोई जड़ी चीज जोड़ी हुंदी है जहां ओ कहें देना के बड़ावधी विचार पाकिस्तानी वीरों बोल राए है सन्न के जहां ते इंसान कभी हुंदा है जहां कभी नहीं था जहां तो भी नही कि काम की भी बागत सिमा में लिदा है तूर्ट कर थे मंaturון कर देनी जरूर कहां या से या समस्तित खरते हैं अग रिंगेों लिदे अभी सफस्राइन का में चांट शोड़ी में ह very अगते हैं तो अद्धा को यद दन दा रोल मॉडल जिरो तुसी फॉलो करते हूं बिल्कुल य। पहला था में दस्याद नूंगे मेरे पिता सरदार हरपा जन सिंग जी उनना तो ही मैं बहुत ज्यादा प्रभावित सी हैं क्योंकि वी एक शुरुत लिख दे लिखने लिए हूं जी जी कर गी ता है तो इस तरहां उनना तो ही मैं जी अचेर्ण के लगग रगिर उची पीड़ा है क्योंकि वी कि वी तो ही कि लिख इन सान कार दे मैं हमेशा ही लाइब्रेरी एक शोटी जी देख दा सी ओ कटाब बढ वाद मेन काय को सब्सक्राइब पैसे दोग एक तरजीद बाद को दोग अपनी करीद ही ईदा और जा विए जी टोग शाट पैसे उदा आंजा झालेंगे काय को सब्सक्राइब कर लोगों थेपाट आफ जाते हो किनहें थे कर पैसे बाद जाने भी कुछाश एंटी आट कर द तुसी जरूर समाजए के विशह नाढ़ आप रेखेंगेansen ौर से समाजए कषिए ना जुड़ी होई रडी काविता सदे तशकां दे रूब रूब करो अजी जुरूर असल देश्च जदो में असी समाई दे बिच विचर दे आता है को जाए सच जथारत हुं देने जाए सरफ एक सिफ्त नी को जवे गुरुनानिक साथ जी ने में बाबर नु जाबर कया जां ओची जां ममी ओन जांन देख दा रहेी ना और शो ऑबिचल देश्च बीकावत कवता था जी जबता है की पावरत ने डारदे लोग ढलपावर दी करदे लोग अखन एदा, रबलाई फे लड़े लोग राब दी गाल आखण के एदां राब लई फे लड़ दे लोक कन्नी ना सुन दे कान फड़ देने तौबा ना उन बे दर दे लोक मेरी तां बड़ी गाल दूर दी अपने लई ना खड़ दे लोक हाथ वड़न वोटां दे वेले पैर कुहाडी तर दे लोक तेर मेरा तेरा हुंदी, तेर मेरा तेरा हुंदी, तीजा कौन जे पड़ते लोक अमर्त तुंतां आख़ देता है तेरे ना खे मरदे लोक और बहुत घड़ी आख़ लाइन तुस्य अपनी कविताच लिखी है और असलार लग रहे आज़ लोक लोकां इंसानियत मेर् जमीर मर चुकी है क्या तो डैस पर रहे ? क्योंके कविता से लेख वही गल कितिया तो इसकर करने पूछना था हुआ है तो जो मैं आज दे महौल करते यहां आसल देए अवे गुरू साव सभी तर्मुत सेकंडरी रखे तर्म सरेष्ट है रायनित्य को अदे नीचे लेकिन आज देए समाज से चिंचाने जोंगा ज़ो भी रायनित्य कर रहे हैं विर्ति उन्दियों थोड़ा ज्यादा है नहीं अबसर्व कर लेंदा है जो जहां इसली मैं इना विश्यां देवेचे ना कबतामां देवेच पहुंद रहींदा और तौटी एक एक बुक पब्लिश हो यह सुल्ग दे अलफाज इस अड़ी दर्शकन हो दो जार पंदर रहा मैं आप सुल्ग दुझभाई के पर देवेचे मेरी न आप दी अध्या काषण करी सेल्गां में आप बार दी यह संग्र में घंड़ा बिचन सर्थいます इसलो नो एक मताव अव्ट देल फाज रहें ऊश्छनों एक बहुत बढ़ी होंगा रहा मड़ा जिन जन लोग कनमियो पड़ी बहुत प्यार देता है जी और इस तरह दी जिदो अपपा जड़ी है गिया कवीता लेख दिया जिदेनल सभी समाजनु एक सुनिहा मिल दा है सभी समाजनु सिद्धे राते चलन दी प्रेरना मिल दिया तो लोग जड़ी तो अप्रिशेड कर दिया क्योंकि अजकर लोग भी जड़ी है कि चंगा सु अब दूबलेश चुके है कि अज़ए पिश्य जामागा था प्लास्टू पड़ाशी तो पर्दासी तो गुरमत परकाश एक शरमनी गुरदा परबंद कमेटी दा मास्क पत्तर है मेरा पईली बार लेख लगा था मेरी उमर बहुत शोटी ज़ए ज़ए लेख लगा था त और ज़ए इस्त भी दस्की विर्शन ज़ड़ननी लोड लगा त भी मेरी लेखंवाल भी रची काफी वाद गई लएह कन वारे तो दे मठराड़ा मेगजीं दूख लेख लगण करूए दूबले ज़ए लेख लगणनी चुरूए उस तो बाद जरू सिह नूबदाश वी इस्तार सटार को अर्प मेरी मेरी हट एक मेरी मेरी माद्रिक गड़नाया वे लुकां दे बाट पट्धे अन्रहा बहुत फोन के शुक्तु होग सब्सक्रां डाटे अंभिन ही ठातने हेसे अड़नेध मेगजिन कावता दे वादी केडि बहुता घीत हो गया तो किसे ज्यादा कहाँ करना चाहने है असल दीच मताँ लेग जादी के रिदा खार अपने रूप ने हरेक जोचे है और मिंस्ट अब लिट सोचे अर मिन उग्र गजल कहना जाए चीज अगे जादा वदियाना जी आज़ आजा इंडीज का रहे हूं और तर देड़े हागे फूचर प्लान्स की ने अजकर मैं एक अगली कताब ते काम कर रहे हैं जी ते वेचे सारे समाज के विशे होनगे क्योंके केस तरह जो लोग ने अपने आप नाड़ों अपने जड़ा नाड़ों अपने विचारता रहा नोखास करके कि विचारता रहा है कि जड़ों मार जान दी आपना इतियास पर जान दी आने तो उना उना संसार दिन अक्षेतों में तरन लगें देर नहीं लग दी जड़ां दी वेचे गाल करांगा क्योंके नौजवान जेकर वदेश भी जान देने जड़ां जुड़े रहांगे तो उना कोई भी दुनिया दी ताक्त नहीं ला सकती तो कताब इस तरह करके मैं लिखनी शुर्क किती होई है जो परमात्मादी जदों मी और रजा होई होई है और सर जेस तरह के तुसी सारे लड़े हैगे समाजे के विशेश होई है अज नौजवान जशे अपने काविताच अगली शुर्क होई है तो लिखने दे पिख्छे तुसी की कारण मान देओ असल दे वीच बिख्या जावे है याँ जी नौजवान अगर पढ़ दे भीने ता बहु गंदिती दिया पांजेकर गाल करिये कि निया में विए दिग्री जिन निया मर्ज यह नहीं कहसागा कि कोई देश माड़ा नहीं हो लेकिन नौजवाना नुग। नुगार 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 नुगार, टुकाईट विए प्लेटफॉर्म चाहिदा, जाएज़ के वना काई यह जोब मिल सके यह लेकिन उज आए ज सारे जान दें, कि यह उल्ग जान दे प्रस्टो आप्रस्टो हो जान दें. सारी जान दें, आफ्सर शाहिदे, क्या कुए जूभनोर जान से यहुगए, जूट जा जान दें. कामदा ना मिलना और लाइफ नो साथिस्फेक्शन तो बास क्योर नहीं है तो परनेख के लोके बेरुजगारी है तो ही इनसान जड़ा बहुत तैलेंटड़ा है और उस चीजी दा मुलन नहीं पहिंदा है जाद वे देश्टी तरती जाना है तो ही तैलेंट वरत के वोचीज करता है और जिस तरह के सरपक गल्ला तो अदेनल होर भी करना चाहिए बट जड़ा समा है गासानों इजाज़ा नहीं दे रहा पर जानदे जानदे मैं तो जरूर पुछना चाहूंगी कि जड़े आज दे सदे नौजवान है गया जो अपने रहा तो पट एक जुक्किया उ कि जड़े मांगदें कि से प्यारे मेल जिनना मिलें तेरा नाम चे तावे सो अगर साधी संगत चंगी होगी तो मैं समझ दा के साधी जिंदगी दी रंगत वी चंगी होगी जो मैं एक लिखे आजी कि अपने भी हरेकली मॉटिवेशनल है कि जेकर हिमत शट गया ता जिंद जाए उसने हिमत करके कोजना कोज पैदा करी लेना उसने बंजर्च भी कोजना कोज उगाई लेना तो नौजवान जड़े हिमती ने वो किते भी चले जाना है समय दे पर बावेट थोड़ा समापने डाउंस ते होंदे रहें देने और होमेशाई चड़ती कला जड़ा इं पिर एक नमे साहित करनों तो हड़े रूबरू करांगे ता तक लिए मैंनू देओ इजाजत और तुसी देख देरों विजन पंजाब टीवी हर कदम तो हड़े नाल सश्रीकार ले